हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? आ, हम लोग Congruence Of Triangles पर रहे हैं क्लास नाइन के लिए। Rs aggarwal की बुक से एक्सरसाइज नाइन ए का सॉल्यूशन चल रहा है और इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 को सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। इससे पहले वाले सारे क्वेश्चन और इसके बाद वाले जो क्वेश्चन हैं वो सब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, ठीक है। वो सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन एक जगह मिल जाएगा, ठीक है। फर्स्ट टाइम अगर आप चैनल को देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि क्लास नाइन का डेडिकेटेड चैनल है क्लास नाइन के लिए। क्लास नाइन के सारे के सारे कंसेप्ट, सारे के सारे सॉल्यूशन, सारे के सारे थ्योरम्स, एवरीथिंग, हर चीज आपको यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लेना अपने लिए और मेरे लिए बेल आइकन को प्रेस कर देना। और अभी वीडियो एंजॉय करते हैं हम सब के लिए। क्वेश्चन क्या है, पढ़ा जाए। In triangle ABC D is the mid point of side AC, ठीक है। ट्रायंगल एबीसी है तो एबीसी में आप पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ो। D is the mid point of side AC such that BD equal to to AC so that triangle ABC is right angle. अब देखो यहाँ तो सीधा कर रहा है कि ट्रायंगल एबीसी है, यहाँ राइट राइट ट्रायंगल की तो बात नहीं कर रहा है, तो आप क्या करोगे कि आप ट्रायंगल ऐसे एबीसी बना लोगे, लेकिन ये प्रॉब्लम हो जाएगा। इसलिए मैंने क्या कहा, क्वेश्चन पूरा पढ़ो। क्यों पढ़ो पूरा? क्योंकि तुमने तो ये ट्रायंगल बना लिया और तुमको प्रूफ क्या करना है, तुमको राइट ट्रायंगल प्रूफ करना है। तो इसको तुम राइट ट्रायंगल कैसे प्रूफ करोगे, तो राइट ट्रायंगल है ही नहीं। तो क्वेश्चन पूरा पढ़ लो। देखो मेरे को राइट ट्रायंगल प्रूफ करना है, हम्म राइट ट्रायंगल प्रूफ करना है तो हम राइट ट्रायंगल ही बनाएँगे। और किस एंगल को राइट एंगल प्रूफ करना है, एंगल बी को। तो आप एंगल बी यहाँ पे लिखोगे। बात समझ में आ गई? अब आ गई समझ में? तो सीधा क्वेश्चन पढ़ के कंस्ट्रक्शन नहीं करना है, क्वेश्चन पूरा पढ़ लेना है, क्या लास्ट में प्रूफ करना है वही फिगर बनाना है। भले ही ये राइट ट्रायंगल नहीं मानेंगे हम लोग इसको, लेकिन बनाना है राइट ट्रायंगल। बात क्लियर है? पहला कंसेप्ट आपने सीख लिया। ऑलराइट, यहाँ पे हम लोग ए दे देते हैं इधर, और इधर हम लोग सी दे देते हैं। ए बी सी, एकदम बात क्लियर है, ठीक। अब देखो D is the mid point of side A C. अच्छा, ए सी का मिड पॉइंट डी है, तो यहां पे डी जैसा हम कुछ बना देते हैं, ठीक है, और ये मिड पॉइंट हो गया। Such that B D equal to half of A C. अच्छा कह रहा है कि बी डी, अब बी डी को ज्वाइन करो पहले, रुक जाओ, बी डी को ज्वाइन करते हैं। ये जो बी डी है, ठीक है, बी डी के बारे में क्या कहा जा रहा है, it is half of A C. तो एक बात पहली बात आओ, पहले तुम ये बताओ कि डी जो है वो ए सी का मिड पॉइंट है, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या हुआ कि डी ए सी का मिड पॉइंट है, इसका मतलब ये हुआ कि जितना ए डी होगा उतना ही डी सी होगा, और चूंकि डी मिड पॉइंट है नहीं, तो ये दोनों, ये और ये ए सी का आधा होगा, तो ये क्या होगा, ए सी बाई टू। बात क्लियर है? ए डी भी ए सी का आधा, डी सी भी ए सी का आधा, और दोनों आपस में बराबर, ये बात है। और क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि बी डी जो है ये भी ए सी का आधा है, मतलब ये हुआ, अच्छा हम यहाँ पर लिख लेंगे इसको, चलो शुरू करें अब। तो शो करना है आपको कि ट्रायंगल एबीसी राइट, मतलब आपको इस एंगल को 90 प्रूफ करना है, इस एंगल को 90 प्रूफ करना है। क्लियर है बात? चलो सॉल्यूशन करते हैं, दो मिनट में सॉल्व हो जाएगा सॉल्यूशन।
सॉल्यूशन। साउंड आपको जा रहा है प्रॉपरली? ठीक। देखो क्या करने वाले हैं, आप चले जाओ, आप लिख दो यहाँ पे हेयर जो आपका एडी होगा और जो डीसी होगा ये दोनों आपस में बराबर होगा, और ये वन बाई टू ए सी या सीधा ए सी बाई टू, ये ए सी बाई टू का मतलब वन बाई टू ए सी ही होता है, ये है गिवन में। एंड एक बात और दिया हुआ है कि बी डी जो है ये भी क्या है वन बाई टू ए सी, ये भी गिवन है, ये भी गिवन है। तो यहाँ पे एक बात समझ में आ रही है आप कि ए डी डी सी दोनों वन बाई टू और बी डी भी वन बाई टू, मतलब इसीलिए आप कह सकते हो, इसीलिए जितना ए डी होगा उतना ही डी सी होगा और उतना ही बी डी होगा, ठीक है। तो जितना ए डी उतना ही डी सी उतना ही बी डी, तीनों में मैंने ये डॉट लगा दिया। अब एक बात समझो मेरे भाई, आप एक बात समझो, ये जो ट्रायंगल आप देख रहे हो बी डी सी, ये कैसा ट्रायंगल है? आइसोस्केल्स ट्रायंगल है, क्योंकि इसका दो साइड बराबर है। फिर ये जो, ये जो ट्रायंगल तुम देख रहे हो ए बी डी, इसके भी दो साइड बी डी और ए डी बराबर है, ये भी आइसोस्केल्स है। तो आइसोस्केल्स के तो एंगल बराबर होते हैं ना, दो एंगल बराबर होता है। तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं कह रहा हूं कि देखो भाई, अ, इधर से ये एंगल बराबर होगा और ये एंगल बराबर होगा, क्योंकि ये दोनों साइड बराबर है। तो इन दोनों बराबर एंगल को मैं एक्स मान लेता हूं। अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा, एकदम एकदम से एक्स होगा। क्यों? क्योंकि दोनों एंगल बराबर है। फिर जब हम इस ट्रायंगल में जाएँगे तो इस ट्रायंगल में जाने में पता चलेगा कि अच्छा ये दो साइड ए डी और बी डी बराबर है, तो यहाँ वाला एंगल और यहाँ वाला एंगल बराबर होगा। तो अगर इस एंगल को मैं वाई मानूँगा तो ये एंगल भी कितना हो जाएगा, वाई हो जाएगा। इतना काम आप पहले लिख लो, ठीक है, आप लिख लो, कह दो in triangle, uh, A B D, A B D में जो ए डी साइड है ये बी डी के बराबर है। इसका मतलब ये होगा कि एंगल बी ए डी और एंगल ए बी डी ये दोनों बराबर होगा। इसको मैंने वाई के बराबर मान लिया, ब्रैकेट में लिख दो लेट, मतलब हमने माना है। फिर आप लिखो इन ट्रायंगल, आप बी सी डी में जाओ, बी सी डी में, बी सी डी में जाओ, तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि बी डी और डी सी बराबर है, बी डी बराबर डी सी। तो जब बी डी और डी सी बराबर है, जब बी डी और डी सी बराबर है तो एंगल भी बराबर होगा। तो एंगल कौन सा, डी बी सी और D C B, D B C और डी सी बी, ये एंगल डी बी सी और डी सी बी, ये दोनों, इसको मैंने क्या माना है भाई, इसको मैंने एक्स के बराबर माना है, तो आप लिख दो एक्स लेट। अब तुम थोड़ा सा लंबा सांस खींचो और पूरे ट्रायंगल एबीसी में जाओ, ठीक है। Now In triangle A B C, A B C में जाओगे तो तुम ए बी सी में क्या कहने वाले हो? तुम कहने वाले हो कि सर ए बी और सी तीनों को ऐड करने पर 180 होगा। तुम कहोगे कि एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी, इन तीनों को हम ऐड करेंगे कितना होगा? 180 होगा। यही तो होगा ना, ठीक है, यही होगा, यही होगा। तो ए बी सी को ऐड करने पर 180 होगा, बिल्कुल सही बात है। ए कितना है? ए कितना देखो, ए है आपका वाई, बी कितना है? देखो बी दो एंगल्स मिलकर बना हुआ है, बी जो है ना पूरा ये दो एंगल से एक्स प्लस वाई दोनों मिलकर बना हुआ है, तो बी की जगह पे हम क्या लिखेंगे? एक्स प्लस वाई, और सी, सी एक्स है। देखो सी किसके बराबर है? एक्स के बराबर है। तो इन सबको ऐड करने पे मेरे को 180 मिलना चाहिए, मिलना चाहिए, बोलो हाँ। अब देखो एक्स और एक्स, दो बार एक्स है, दो बार एक्स, वाई भी दो बार है, दो बार वाई इक्वल टू 180। अब आप क्या करोगे, टू कॉमन लेने के लिए कहोगे हमको, हम टू कॉमन ले लेते हैं, चलो equal to 180। So x plus y equal to कितना हो जाएगा, 180 बाई टू, कैंसिल करोगे 90। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये x प्लस वाई का मतलब क्या होगा? ये x प्लस वाई कौन सा एंगल है? X plus y, x plus y कौन सा एंगल है? ये एंगल आपका ए बी सी, ये x प्लस वाई, ये पूरा एंगल कौन सा एंगल है? ए बी सी, यही ना x प्लस वाई। कहोगे अच्छा इसका मतलब ये हुआ कि एंगल ए बी सी जो है ये 90 डिग्री है। अभी तुमको समझ में आ गया कि ये क्वेश्चन कैसा क्वेश्चन था, ठीक है। ऑलरेडी प्लानिंग कर लिया था कि अच्छा कैसे कैसे क्या प्रूफ करना है, कहां पे किसका यूज करना है, हमने प्लानिंग कर लिया था। आपने देखा, मजा आया देख के, समझ में आया? ऐसे ही सारे क्वेश्चन देखो, नाइन ए का पूरा का पूरा सॉल्यूशन मैंने दिया है, तो नाइन ए पूरा देख लेना आप, ठीक है। और नाइन बी जहां पे इनइक्वलिटी मेरे को पढ़ने को मिलेगा, इनइक्वलिटी में आपको और भी अच्छे से पढ़ाऊंगा, और टोटल क्वेश्चन जितने भी क्वेश्चन है नाइन बी के वो सब इतने ही आसानी से बनने वाले, ठीक है। तो भाई कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, खुश रहिए।